हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है छह मई दो हज़ार उन्नीस और यह हमारी एक सौ सैंतालीसवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एम पी जी के और करंटअफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस फुटबॉलर ने संन्यास की घोषणा की है? जिसका सही ऑप्शन है जावी हर्नांडेज। हाल ही में जावी हर्नांडेज ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है। दोस्तों, ये स्पेन के रहने वाले हैं और फिलहाल ये कतर की अल साद फुटबॉल क्लब से खेलते हैं। ये बार्सिलोना के प्लेयर भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई के अंत तक कौन सा संस्थान radar imaging satellite R I S A T two B R I launch करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है इसरो। इसरो यह R I S A T two B R I satellite launch करेगा। दोस्तों, आपको बता दें पहले यह सैटेलाइट दो हज़ार बीस में लॉन्च की जानी थी और इसे अब P S L V C forty six के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसे लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, यह सैटेलाइट हर मौसम में काम करेगी और इसका उपयोग सीमा में घुसपैठ पर नज़र रखने, सीमा की निगरानी आदि के लिए किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है इसरो की, तो आपको इसके बारे में बता दें इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसरो की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है और इसके हेड हैं के सिवान। तो दोस्तों, इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व टूना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है दो मई। दो मई को विश्व टूना दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य मछली के स्टॉक को महत्व को रेखांकित करना है। मछली की टूना प्रजाति की चालीस से अधिक प्रजातियां हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में पाई जाती हैं। दोस्तों, ये मछली खाद्य सुरक्षा, आर्थिक अवसरों और आजीविका के लिए महत्वपूर्ण साधन है। तो इतना आपको विश्व टूना दिवस के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व की दस सबसे पॉपुलर स्पोर्ट टीमों में कौन सी भारतीय टीम शामिल हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स। ये दोनों टीमें विश्व की दस पॉपुलर स्पोर्ट टीमों में शामिल हुई है। मुंबई इंडियंस इस लिस्ट में छठवें स्थान पर है और सातवें स्थान पर है सी एस के। दोस्तों, ये टीमें इंस्टाग्राम की दस सबसे ज़्यादा व्यूज़ वाली टीमों में शामिल हुई हैं। मुंबई इंडियंस के तीन दशमलव चार करोड़ व्यूज़ हैं, वहीं सी एस के के तीन दशमलव चार एक करोड़ व्यूज़ हैं। दोस्तों, एशिया की सबसे चर्चित टीम है मुंबई इंडियंस। इसके बारे में आपको इतना ज़रूर याद रखना है। दोस्तों, पहले स्थान पर है बार्सिलोना, जो एक फुटबॉल टीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में मोदी का welcome करने रन फॉर मोदी मैराथन आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। सागर में रन फॉर मोदी मैराथन आयोजित की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सभा सागर में हाल ही में आयोजित की गई है। इसमें अभिनेता मुकेश तिवारी भी शामिल हुए हैं। दोस्तों, अब बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, यह सागर में ही स्थित है। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही बनाया गया है। पहला ट्रेनिंग कॉलेज इंदौर में स्थित है। प्रथम फॉरेंसिक लैब भी सागर में ही बनाई गई है। दोस्तों, नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर में ही स्थित है। एरण में सती का लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है। दोस्तों, सागर में ही पद्माकर समारोह है और स्टेनलेस स्टील कारखाना है। तो इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस प्रसिद्ध लेखक का निधन हुआ है? जिसका सही ऑप्शन है मारम राजू। हाल ही में मारम राजू जो एक प्रसिद्ध लेखक थे, इनका निधन हुआ है चौरासी वर्ष की उम्र में। दोस्तों, ये तेलंगाना के प्रसिद्ध लेखक थे और ये तेलंगाना आंदोलन के कार्यकर्ता भी रह चुके हैं। इसके अलावा ये अंबेडकर ओपन यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार भी रह चुके हैं। तो इतना आपको मारम राजू के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे अलायंस क्लब मार्बल रॉक्स का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है विनोद तिवारी, इन्हें पुरुषों में, और अंजलि खरे, इन्हें महिला वर्ग में अलायंस क्लब में मार्बल रॉक्स का अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों, इस क्लब का समारोह आयोजन हाल ही में जबलपुर में किया गया था। तो इतना आपको अलायंस क्लब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में फिटनेस के लिए हेल्थ कार्निवल हमराह कार्यक्रम कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में यह हेल्थ कार्निवल हमराह कार्यक्रम आयोजित किया गया है। दोस्तों इस कार्यक्रम में लोगों को फिटनेस के प्रति जागरूक किया जाएगा। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। झीलों के शहर के नाम से भी भोपाल को जाना जाता है और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में भोपाल में की गई थी। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही बनाया गया है। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ अखिल भारतीय कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्योपुर। हाल ही में श्योपुर में अखिल भारतीय कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया है। श्री हजारेश्वर मेले में यह कवि सम्मेलन आयोजित किया गया है। इसमें हास्य कवि सुरेंद्र शर्मा सहित देश भर के कवियों ने हिस्सा लिया है। दोस्तों अब बात आई है श्योपुर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट श्योपुर के बारे में बता दें। चंबल संभाग का एक जिला है श्योपुर। मुरैना जिले से उन्नीस सौ अंठानवे में अलग करके श्योपुर जिला बनाया गया था। पालनपुर में कूनो वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। दोस्तों इस जिले में काकता जलाशय स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको श्योपुर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में हॉकी के लिए एस्ट्रोटर्फ मैदान बनाने की पेशकश की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में हाल ही में हॉकी के लिए एस्ट्रोटर्फ मैदान बनाने की पेशकश की गई है। दोस्तों ये एस्ट्रोटर्फ ग्राउंड क्या होता है आपको इसके बारे में बता दें। इस ग्राउंड में कृत्रिम घास उगाई जाती है जो साधारण घास से बहुत मजबूत होती है। इस घास की जड़ें मजबूती के साथ जमीन के अंदर तक रहती हैं, जिससे खेल के दौरान घास बिल्कुल नहीं उखड़ती है और इस पर आप दिन रात मैच खेले जा सकते हैं। दोस्तों अब बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। उज्जैन में ही शून्य का प्रथम बार उपयोग ब्रह्मगुप्त ने किया था। रुद्रसागर झील में न्याय स्थल उज्जैन में ही स्थित है। भरथरी की गुफाएं उज्जैन में ही स्थित हैं। और दोस्तों देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग जिसका नाम है महाकालेश्वर, यह भी उज्जैन में ही स्थित है। जंतर मंतर जो राजा जयसिंह द्वारा बनवाया गया था, यह उज्जैन में ही स्थित है।
कालिदास एकेडमी की स्थापना उज्जैन में की गई थी और एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में ही लगाया गया है। महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय भी दो हज़ार आठ में उज्जैन में स्थापित की गई थी। तो दोस्तों इतना आपको उज्जैन जिला के बारे में याद रखना है। Next question, I B N S के अनुसार दुनिया का सबसे खूबसूरत नोट किस देश का है? तो इसका सही ऑप्शन है कनाडा। कनाडा का नोट दुनिया में सबसे खूबसूरत है। आई बी एन एस यानी इंटरनेशनल बैंक नोट सोसाइटी के अनुसार सुरक्षा और खूबसूरती के लिहाज से कनाडा का दस डॉलर दुनिया का सबसे खूबसूरत नोट है और यह note note of the year दो हज़ार अठारह चुना गया है। सेकंड नंबर पर है स्विट्जरलैंड और थर्ड पर है रूस। दोस्तों आप चित्र में देख पा रहे होंगे ये है कनाडा का दस डॉलर। दोस्तों अब बात आई है कनाडा की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह है कनाडा को दर्शाती है। कनाडा की राजधानी है ओटावा, करेंसी है कनेडियन डॉलर। कनाडा के मोनार्च हैं एलिजाबेथ द्वितीय और कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो। तो इतना आपको कनाडा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने फेलेक्स अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है गौरव सोलंकी और मनीष कौशिक। इन दोनों ने हाल ही में फेलेक्स अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। भारत ने इस चैंपियनशिप में दो स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य मेडल जीते हैं। दोस्तों बाईस साल के गौरव ने कॉमनवेल्थ गेम में भी स्वर्ण पदक जीता था। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day.